एग्जाम्पल नंबर फाइव कर रहे हैं हम एक्सरसाइज फिफ्थ ए के लिए चैप्टर नंबर फाइव में, जिसमें हम आ, कौन सी गति थी ये? वर्तुल गति, circular motion के पर जो टॉपिक चल रहा था उससे रिलेटेड है। A particle is projected along the inside of a smooth vertical circle of radius A from the lowest point. Show that the velocity of projection required in order that after leaving the circle the particle may pass through the center is under root AZ upon 2 root 3 plus 1. एक कण ए त्रिज्या वाले ऊर्ध्वाधर वृत्त के निम्नतम बिंदु से वृत्त के अंदर की ओर फेंका जाता है। यदि कण वृत्त को छोड़ने के पश्चात उसके केंद्र से गुजरता हो तो प्रक्षेप वेग निम्न होना चाहिए। यानी ये एक सर्कुलर पाथ है, ये इसका लोएस्ट पॉइंट है, इस लोएस्ट पॉइंट और ये ग्रेटेस्ट पॉइंट जहाँ पर यहाँ सेंटर है, यहाँ से एक इनिशियल वेलोसिटी u से फेंका गया। ये इनिशियल वेलोसिटी से फेंकने के बाद इस पॉइंट पर आके सपोज करते हैं कि वो इस पाथ को ड्रॉप कर देता है या छोड़ देता है। अगर पाथ को छोड़ता है तो नॉर्मल सी कंडीशन थी कि ये पैराबोलिक इक्वेशन या पैराबोलिक फॉर्म में मूव करेगा। यहाँ से ये पैराबोला जो है वो इस सर्कल में से, इस सर्कल के सेंटर में से पास होता हो इस तरह से, ठीक है। जो ये पॉइंट है, पार्टिकल है, वो इस सर्कल के सेंटर में से पास होता हो तो उस स्थिति में u का वेग यानी प्रारंभिक वेग कितना देना पड़ेगा हमें, प्रक्षेप कितना देना पड़ेगा, या इसको किस वेग से फेंकें कि यहाँ पर जब कण छोड़ दे तो उसके बाद में ये केंद्र में से ही गुजरे, वृत्त के केंद्र में से निकले। इसको कैलकुलेट करने के लिए हमने ये कंसीडर किया था कि जब P point को लेके चलते हैं तो P point पर ये जो होता है वो तो x axis लेके चली थे हम, इससे ऊपर जो पार्ट था उसको हम क्या लेके चल रहे थे, y axis. इसकी जो ये लेंथ होती है इसको हम a radius of the circle कहते हैं। उस केस में इस सेंटर के जो कोऑर्डिनेट होते हैं, क्योंकि यहाँ से ये लेंथ बन गई और यहाँ से ये लेंथ, ये एंगल हम अल्फा से शो कर रहे थे, अल्फा ही था ये। अगर अल्फा से शो करते हैं तो ये एंगल अगर अल्फा होगा तो ये जो लेंथ आएगी वो हमारे पास, इसको एंगल अल्फा माना था या ए एक्स एक्सिस से ये जो लेंथ बनेगी वो ए साइन अल्फा बनेगी, ए कॉस अल्फा बनेगी।
और यहाँ पे जो ये लेंथ बनेगी वो ए साइन अल्फा बनेगी, यही बनेगा पार्ट। एक्स एक्सिस से जो डिस्टेंस होता है वो वाई कोऑर्डिनेट होता है और वाई एक्सिस से जो डिस्टेंस होती है वो एक्स कोऑर्डिनेट होता है। इसका मतलब ओ के कोऑर्डिनेट जो बनेंगे वो होंगे हमारे पास A sine alpha comma minus A cos alpha. अगर ये जो पाथ है जब कण इस वृत्ताकार पथ को छोड़ देता है उसके बाद में अगर केंद्र से गुजरता है तो जो परवलय की समीकरण बनेगी उस परवलय की समीकरण को ये संतुष्ट करना चाहिए। हमारे पास जो परवलय की समीकरण थी वो क्या थी? इस स्थिति में y is equals to x tan alpha minus एक बटे दो x square upon a cos cube alpha. यदि कण केंद्र में से गुजरता है तो परवलय की समीकरण को संतुष्ट करेगा, यानी ये जो कण था वो केंद्र में से गुजर रहा है, केंद्र में से गुजर रहा है तो जो पैराबोला की इक्वेशन है उसको ये सेंटर सेटिस्फाई करेगा। अगर सेंटर सेटिस्फाई करेगा तो सेंटर की वैल्यूज यानी जो कोऑर्डिनेट ऑफ सेंटर है वो इसमें सब्सटीट्यूट करने पर ये वैल्यू बन जाएगी minus A cos alpha is equals to A sine alpha tan alpha minus one upon two A square sine square alpha upon A cos cube alpha. इसको सॉल्व करो, सॉल्व करेंगे, ए तो कॉमन आके कैंसिल आउट हो रहा है, ये ए से ए कैंसिल हो गया, यहाँ बच गया माइनस ए कॉस अल्फा। इसको अगर चेंज कर लें तो sine square alpha upon cos alpha minus half sine square alpha upon cos cube alpha. Solve करना है इसको और हमें साइन अल्फा की वैल्यू निकालनी है, साइन अल्फा या कॉस अल्फा की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, वो क्या आएगी, कैसे सॉल्व करें इसको, किस तरह से इसको सिंप्लीफाई करें हम। कॉस क्यूब अल्फा एलसीएम ले लेते हैं, इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, minus cos alpha is equals to ये बन जाएगा आपके पास sine square alpha cos cube alpha LCM लेंगे into cos square alpha minus one upon two, two भी एलसीएम ले लेते हैं, यहाँ टू आ जाएगा और यहाँ बन जाएगा हमारे पास साइन स्क्वायर अल्फा सीधा।
ठीक है, इसको इधर ले आए, माइनस टू कॉस की power four alpha equals to sine square alpha common, two cos square alpha minus one, minus two cos की power four alpha is equals to one minus cos square alpha into two cos square alpha minus one, minus two cos की power four alpha equals to two cos square alpha minus one, minus two cos की पावर फोर अल्फा और minus minus plus cos square alpha, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। ये three cos square alpha is equals to one आ जाएगा, इससे कॉस अल्फा की वैल्यू आ जाएगी one upon under root three. हमें इसमें कैलकुलेट क्या करना है कि प्रक्षेप वेग कितना है, u की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। U की वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले जब प्रतिक्रिया बल, प्रतिक्रिया बल के लिए हमारे पास फार्मूला था m upon a u square minus two a g plus three a g cos alpha हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि उच्चतम बिंदु से वो कण को छोड़ रहा है। अगर वहाँ से अगर कोई भी कण को छोड़ता है तो इसकी वैल्यू जो आएगी वो कॉस थीटा की जगह पर क्या लिखा जाएगा, कॉस अल्फा की फॉर्म में लिखा जाएगा। अगर कॉस अल्फा की फॉर्म में लिखते हैं तो ये वैल्यू जीरो है, यहाँ आ जाएगा आपके पास m upon ए, यू की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है two a g plus three a g, cos alpha की वैल्यू पुट कर दें वन अपॉन रूट थ्री। इसको सॉल्व करो, क्या रिजल्ट आता है वो देखते हैं, क्या कंडीशन बनेगी इसमें। एक छोटा सा पार्ट इसमें मिस्टेक कर रहे हैं हम कहीं ना कहीं। यहाँ जो वैल्यू थी हमारे पास आर की वैल्यू प्रतिक्रिया बल के लिए, ये हमारे पास थीटा से व्यक्त की जाती है, और थीटा और अल्फा में जो रिलेशन था वो theta plus alpha is equals to pi है। अगर यहाँ से अल्फा की वैल्यू निकालेंगे तो पाई माइनस थीटा होगा, इसमें अगर सब्सटीट्यूट करेंगे तो cos of pi minus theta is equals to one upon root three, यानी कॉस थीटा की वैल्यू जो आएगी वो minus one upon root three आएगी। ठीक है, यहाँ पे जब वैल्यू पुट करेंगे तो minus one upon root three substitute होगी इसमें value. Minus one upon root three put करने पर यू स्क्वेयर की वैल्यू आ जाएगी two a g plus under root three a g के इक्वल, you की वैल्यू आ जाएगी under root of a g into two plus root three, जो कि हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करेगा कि इनिशियल वेलोसिटी जो आएगी वो हमारे पास और सॉल्व किया जा सकता है। इसको अंडर रूट में आएगा ये पूरा, ये वैल्यू जो आएगी वो स्क्वायर रूट में आएगी। इसको और सॉल्व किया जा सकता है। Under root of A g two से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दें अंडर रूट के अंदर, तो अंडर रूट में बन जाएगा four plus two under root three. इस four plus two under root three को हम लिख सकते हैं under root of A g upon two into under root of one का स्क्वायर प्लस रूट थ्री का स्क्वायर, यानी थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, प्लस टू अंडर रूट थ्री, जो कि a square plus b square plus two a b को शो करता है, जो ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है, इसलिए under root of a g upon two into one plus root three बना देगा, जो कि हमें प्रूफ करना था। एग्जाम्पल नंबर सिक्स कर रहे हैं हम। A heavy particle hangs by an inextensible string, inextensible जिसमें आ, हमारे पास यानी उसकी लंबाई में वृद्धि नहीं हो सकती, ठीक है। हुक्स लॉ में हमने जो किया था वो एक्सटेंसिबल स्ट्रिंग थी और इसमें इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग के बारे में बात करेगा। Of length a from a fixed point and is then projected horizontally with a velocity under root of two g h. If five a upon two greater than h greater than a, prove that the circular motion causes when the particle has reached the height 1 upon 3 of a plus 2h above the point of projection. Also, prove that the greatest height ever reached by the particle above the point of projection is given. एक भारी कण ए लंबाई की एक अवितन्य डोरी से लटकाया गया है जिसका एक सिरा एक स्थिर बिंदु पर बंधा है। यदि कण क्षैतिज दिशा में अंडर रूट दो जी एच वेग से प्रक्षेपित किया जाता है, जहां five a by two is greater than h is greater than a, तो सिद्ध कीजिए कि प्रक्षेप बिंदु से ये इतनी ऊंचाई पर वृत्तीय गति समाप्त हो जाती है और प्रक्षेप बिंदु के ऊपर कण द्वारा महत्तम ऊंचाई इतनी प्राप्त करेगा। क्वेश्चन में हमें दिया हुआ क्या है ये देख लीजिए। सबसे पहले एक वृत्ताकार पथ दिया हुआ है जिसके अंदर एक कण को कुछ इस प्रकार से बांधकर, यहाँ फिक्स बिंदु से बांधकर, यहाँ पर एक कण है, इसको प्रक्षेपित किया गया है यू वेग से। इस यू का मान दे रखा है under root of two g h के इक्वल।
ये कण यहाँ से गति करेगा, यहाँ तक पहुंचेगा पी पॉइंट तक। पी पॉइंट से ये वापस इस पथ को छोड़ देगा और वो कह रहा है कि इस तरह से परवलयिक गति करता हुआ नीचे गिर जाता है। अगर पी पॉइंट से ये नीचे की ओर गिरेगा तो इसको एक्स एक्स और इसको वाई एक्स लेने के बाद ये जो ऊंचाई है इसकी निम्नतम बिंदु से, ये ए बिंदु था, इस बी बिंदु को कंसीडर करें तो सबसे पहले तो हमें ए से बी तक की लंबाई ज्ञात करनी है। ए से बी तक की लंबाई ज्ञात करने के पश्चात ये अधिकतम ऊंचाई कितनी प्राप्त कर रहा है वो ज्ञात करेंगे और ए से लेकर इस महत्तम ऊंचाई को ज्ञात करके शो करना है। टॉपिक समझ में आ गया? रिपीट कर रहा हूं, एक स्ट्रिंग है जो ओ ए लेंथ की है, जिसकी हमारे पास लेंथ इसने दी हुई है ए के इक्वल है। इस पर कण को बांधा गया और इसको इस वेग से ऊपर की ओर फेंक दिया गया। ऊपर फेंकने के पश्चात ये इस बिंदु तक पहुंचता है। इस बिंदु के बाद में ये इस वर्ताकार पथ को छोड़ देता है और स्ट्रिंग जो है वो ढीली होने लग जाती है, परवलयिक पथ में गति करना शुरू कर देता है। भी इस तरह से एक कण को बांधा गया, ऐसे छोड़ा गया, छोड़ने के बाद में यहाँ आने के बाद में वो वर्ताकार पथ नहीं रहता उसका, ऐसे वेग से फेंका गया था उसको। तो एक तो हमें अधिकतम ऊंचाई कितनी प्राप्त करेगा, यानी जहां पर ये बिंदु छोड़ रहा है इस कण को, उसकी इस बिंदु से दूरी कितनी है वो ज्ञात करनी है, और उस छोड़ने के बाद में उसकी अधिकतम ऊंचाई कितनी प्राप्त की उसने परवलय की, पैराबोला की, वो मैक्सिमम ग्रेटेस्ट हमारे पास जो हाइट है वो कितनी आई, वो हमें कैलकुलेट करनी है। कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले आपको नॉर्मल सी कंडीशन ये पता है कि ये वैल्यू ए होती है और यहाँ पे जब ज्वाइन करवाते हैं तो ये एंगल अल्फा से शो किया जाता है। अल्फा शो करेंगे तो ये जो पार्ट बनता है वो ए कॉस अल्फा को रिप्रेजेंट करता है। अगर मैं ये हाइट कैलकुलेट करूं तो A plus A cos alpha होगी। उसके बाद में ये हाइट निकालने के लिए पहले हमारे पास एक फार्मूला है, उसका यूज़ करेंगे। वो हम कैसे फार्मूला बना हुआ है वो मैं इसमें डेरिवेशन की फॉर्म में बता दूंगा अभी क्वेश्चन के अंदर ही। इस कॉस अल्फा की वैल्यू को निकालते हैं। कॉस अल्फा निकालने के लिए प्रतिक्रिया यहाँ पे शून्य हो रही है। अगर प्रतिक्रिया शून्य हो रही है तो प्रतिक्रिया बल सूत्र क्या था, आर बराबर U square minus two G H two G A plus three G A cos theta था, ये कंडीशन थी। एम अपॉन ए भी था इसके साथ में। जब प्रतिक्रिया बल का मान जीरो है बिंदु P पर, आर बराबर जीरो, तो you square, you square का मान, क्योंकि u की value under root two G H है, उसका स्क्वायर करेंगे तो two G H minus two G A plus three A G cos theta is cos theta is equals to क्या बन जाएगा हमारे पास, जीरो।
यही वैल्यू आएगी। इसको और सॉल्व करें, जी तो कॉमन आगे कैंसिल हो रहा है, कॉस थीटा की वैल्यू निकालें, ये बन जाएगी two A minus two H upon three A के इक्वल, यही बनेगी हमारे पास। वेलोसिटी निकालते हैं इस पॉइंट पर, वेलोसिटी एट पी, वेलोसिटी के लिए v square is equals to क्या फार्मूला था, u square minus two a g plus two a g cos theta, cos theta की वैल्यू पुट कर देते हैं इसमें, वेलोसिटी आ जाएगी v square is equals to u square यानी two g h minus two a g plus two a g into two a minus two h upon three a के equal, a to a cancel, solve करो इसको, two g h minus two a g plus four a g upon three minus three LCM ले लेते हैं, ज़्यादा बेटर रहेगा। पूरे में अगर एलसीएम लेंगे तो थ्री टू द सिक्स हो जाएगा, यहाँ पे भी थ्री टू द सिक्स आ जाएगा, ये फोर ए जी बन जाएगा माइनस का फोर जी एच आ जाएगा। इसको सॉल्व करें तो ये बन जाएगा two g h minus two a g upon three के इक्वल, ये पार्ट बनेगा हमारे पास। वेलोसिटी हमारे पास कैलकुलेट हो जाएगी इससे। अब हमें सबसे पहले जो P की दूरी A से P का विस्थापन या ऊंचाई कह दें हम, यानी इस क्षैतिज ऊर्ध्वाधर रेखा जो थी, इस क्षैतिज रेखा से इस P बिंदु की जो ऊर्ध्वाधर दूरी है वो ज्ञात करनी है। वो इक्वल है किसके, A plus A cos theta, यही बनेगा। कॉस थीटा की जगह क्या आएगा, कॉस अल्फा आएगा। कॉस अल्फा, अल्फा को हम क्या लिख सकते हैं, cos of pi minus theta से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और कॉस पाई माइनस थीटा का मतलब minus cos theta. Value put करो, वन माइनस कॉस थीटा की वैल्यू निकाली थी हमने two a minus two h upon three a. Solve करेंगे थ्री एलसीएम, ए से ए कैंसिल हो जाएगा, थ्री ए में से टू ए सब्ट्रैक्ट करेंगे, a minus minus plus two h upon three. पहला पार्ट प्रूफ हो गया इसमें कि जो कण है वो one by three a plus two h distance पर इस प्रोजेक्ट को या इस uh, जो circular motion है उसको ड्रॉप कर देगा, छोड़ देगा।
उसके बाद में ये अब किस गति में चला जाएगा, परवलय की गति में। इसकी महत्तम ऊंचाई निकालने के लिए देखिए अब जो वेग उत्पन्न हो रहा है, ये ये v हमने जो कैलकुलेट किया है, ये v वेग जो होता है वो हमेशा स्पर्श रेखा के अनुदिश होता है। ये v है हमारे पास, क्योंकि उसने यहां पर कण को छोड़ दिया है, लेकिन वेग है, वेग के कारण वो ऊपर की ओर गति कर रहा है उस पथ को छोड़कर। तो ये जो वेग होगा वो हमेशा इस बिंदु पर जो स्पर्श रेखा खींची जाती है उसके अनुदिश होता है। इस वेग के कारण वो ऊपर तो बढ़ रहा है, लेकिन इस वेग के दो घटक बन रहे हैं। एक तो यहाँ पे कोण अल्फा बनाएगा, क्योंकि ये अल्फा है, ये 90 डिग्री है तो ये 90 माइनस अल्फा होगा और ये लंबवत होगा, इसलिए अल्फा कोण बनाएगा। अगर ये अल्फा कोण बनाता है तो इस तरफ तो इस वेग का घटक जो बना वो we cos alpha, और लंबवत ऊपर की ओर जो बनेगा वो घटक कौन सा होगा, we sine alpha. और इसमें जो ऊंचाई ग्रहण कर रहा है, ये जो we cos alpha बनेगा वो तो हमारे पास इसको आगे की ओर गति करवाएगा इस प्रकार से, और जो we sine alpha है वो किसकी ओर, ऊपर की ओर गति करवाएगा। अब अगर ऊपर की ओर गति करवाता है तो इसका प्रारंभिक वेग, इस बिंदु पर जो प्रारंभिक वेग होगा वो we sine alpha होगा। अंतिम वेग जब उच्चतम ऊंचाई पर पहुंच जाएगा तो अंतिम वेग जीरो हो जाएगा। इक्वेशन जो थी हमारे पास, एक गति की समीकरण v square is equals to U square minus two G H, क्योंकि ऊपर की ओर गति हो रही है, माइनस टू जी एच से व्यक्त होती है। इस हाइट को अगर हम कैलकुलेट करना चाहें, इस कैपिटल एच से रिप्रेजेंट कर देते हैं, because यहां पर एच स्मॉल एच गिवन था, इसमें कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए कैपिटल एच से शो कर रहे हैं। V की वैल्यू जीरो, यू स्क्वायर का मतलब हो जाएगा यहाँ पे v square sine square alpha minus two G H, जो ग्रेटेस्ट हाइट आएगी इसकी वो v square sine square alpha upon two G से व्यक्त की जाएगी। V sine alpha, sine alpha calculate कर सकते हैं हम, v हम कैलकुलेट कर चुके हैं we square की वैल्यू, इसमें अगर सब्सटीट्यूट करेंगे तो जो इसके बाद में ये जो हाइट है इसको हम कैपिटल एच मान के चल रहे हैं, ये एच आ जाएगा। इस एच को इसमें ऐड कर देंगे, टोटल हाइट आ जाएगी, जो ग्रेटेस्ट हाइट उसकी अधिकतम ऊंचाई होगी वो ज्ञात कर की जा सकती है। वैल्यू पुट करो इसमें, H is equals to V square, ये रहा टू और जी कॉमन बाद में ले लेते हैं, two G H minus two A G upon three to the six G हो जाएगा। टू जी को मल्टीप्लाई कर दिया इस थ्री से, थ्री जी सिक्स जी आ गया, into sine square alpha, sine square alpha one minus cos square alpha होगा। कॉस अल्फा की वैल्यू हमने अभी अभी लिखी थी, cos alpha cos pi minus theta minus cos theta, जब स्क्वायरिंग करेंगे तो प्लस कॉस स्क्वायर थीटा के इक्वल आएगा। अगर प्लस कॉस स्क्वायर थीटा के इक्वल आएगा जो तो कॉस थीटा की वैल्यू कैलकुलेट की थी उसी का स्क्वायर करना है, तो ये बन जाएगा one minus Two A minus two H का होल अपॉन थ्री ए का होल स्क्वायर, जो साइन स्क्वायर अल्फा की वैल्यू को शो करेगा। इसको सॉल्व करना है हमें। सॉल्व करेंगे, जी तो कॉमन आके कैंसिल हो रहा है, टू बी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बच जाएगा हमारे पास h minus a upon three into, इसमें अगर एलसीएम ले लें नाइन ए स्क्वायर एलसीएम आ जाएगा, ये बन जाएगा nine a square minus four a square minus four h square और minus minus plus eight a h. इसको सॉल्व करें तो ये बन जाएगा h minus a upon twenty seven a square into ये आ जाएगा five a square minus four h square plus eight a h के इक्वल। इसके फैक्टर हो सकते हैं, फाइव फोर द ट्वेंटी बनते हैं, एट के ऐसे फैक्टर जिससे ट्वेंटी बन जाए, टेन और टू बन सकते हैं। अगर टेन और टू की फॉर्म में करेंगे तो h minus a five a square plus ten a h minus two a h minus four h square upon twenty seven a square. और सॉल्व किया जाए तो h माइनस ए, इसमें से कॉमन आ जाएगा फाइव ए, यहाँ बच जाएगा a plus two h, a plus two h ही बचेगा, ए प्लस टू एच, और इसमें भी ए प्लस टू एच बचेगा। यहाँ पे फाइव ए कॉमन लिया था हमने और इसमें माइनस का <coughs> टू एच कॉमन आएगा अपॉन ट्वेंटी सेवन ए स्क्वायर की फॉर्म में। ये हमारे पास वैल्यू आई है आ, उसकी महत्तम ऊंचाई की। अब प्रक्षेप बिंदु से महत्तम ऊंचाई ज्ञात करनी है हमें। प्रक्षेप बिंदु से महत्तम ऊंचाई निकालने के लिए आप क्या करेंगे, इसमें जो ये ऊंचाई हमने पहले ज्ञात की थी उसमें जोड़ देंगे। प्रक्षेप बिंदु से महत्तम ऊंचाई ये आ जाएगी आपके पास a plus two h upon three plus h minus a, a plus two h, five a minus two h upon twenty seven a square. इसको सिंप्लीफाई कर लेना, जो उसने रिजल्ट दिया हुआ है वो आ जाएगा आपके पास। कर लोगे इसको सॉल्व आगे, इसका सिंप्लीफिकेशन करने पर ये आ जाएगा आपके पास रिजल्ट ट्वेंटी सेवन ए स्क्वायर, तो एलसीएम आ जाएगा, a plus two h common आ जाएगा, बाद में जो भी टर्म्स बचेंगी उसको सॉल्व करोगे तो कुछ इस फॉर्म में रिजल्ट बन जाएगा जो कि इसकी महत्तम ऊंचाई को व्यक्त करेगा।